हेलो फ्रेंड, स्वागत है आपको मेरे चैनल gyan shivi पर। आज हम इस वीडियो में बात करेंगे Eyesoft-AF capsule के बारे में। इस कैप्सूल का फ़ायदा क्या है, इस कैप्सूल का नुकसान क्या है, किन किन समस्याओं में इस कैप्सूल का प्रयोग किया जाता है और कब इस कैप्सूल का प्रयोग हम नहीं कर सकते हैं और इस कैप्सूल का खुराक हमें एक दिन में कितना लेना है और इस कैप्सूल का प्राइस क्या है, सब हम बात करेंगे इस वीडियो में। लेकिन वीडियो को शुरू करने से पहले आपसे छोटी सी रिक्वेस्ट है, यदि आप पहली बार मेरे चैनल gyan shivi पर आए हैं तो मेरे इस चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिए, बगल में बेल आइकन में ऑल नोटिफिकेशन जरूर ऑन कीजिए और वीडियो पसंद आए तो इस वीडियो को लाइक जरूर कीजिए और इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ भी जरूर शेयर कीजिए, क्योंकि मैं अपने इस चैनल पर इसी तरह की इन्फॉर्मेटिव वीडियो लाती रहती हूँ। चलिए अब हम वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहले हम बात करेंगे Eyesoft-AF capsule के कॉम्पोजिशन के बारे में। Vitamin C, zinc, vitamin E, lutein, copper, magnesium, selenium, zeaxanthin, vitamin B six, vitamin B twelve, folic acid, pyridoxine hydrochloride, energy, carbohydrate, protein, fat, ये सब बहुत सारे इस कैप्सूल के कॉम्पोजिशन है। ये कैप्सूल में बहुत सारे विटामिन मिनरल्स मिलाया गया है। अब हम बात करेंगे इस वीडियो में इस कैप्सूल का प्रयोग आप कब कर सकते हैं, किन किन समस्याओं में आप इस कैप्सूल का प्रयोग कर सकते हैं। lutein और zeaxanthin दोनों ही आपके शरीर के प्रोटीन, वसा और डीएनए को तनाव से बचाने के साथ ही आपके शरीर में एक अन्य प्रमुख एंटीऑक्सीडेंट ग्लूटाथियोन के रिसाइकल करने में हेल्प करते हैं। इसके अलावा इनके एंटीऑक्सीडेंट गुण खराब एलडीएल कोलेस्ट्रॉल के प्रभाव को कम कर सकते हैं, जिससे आपकी धमनियों में प्लाक का कम निर्माण होने से दिल की बीमारी का खतरा कम हो जाता है। दोनों ही आपकी आंखों के फ्री रेडिकल डैमेज से भी बचाते हैं। lutein और zeaxanthin दोनों ही आपकी आंखों को फ्री रेडिकल डैमेज से भी बचाते हैं। आपकी आंखें ऑक्सीजन और प्रकाश दोनों के संपर्क में आते हैं, जो बदले में हानिकारक ऑक्सीजन फ्री रेडिकल के उत्पादन को बढ़ावा देती है। lutein और zeaxanthin द्वारा इन मुक्त कणों को रद्द किए जाने के कारण वह आपकी आंखों की कोशिकाओं को नुकसान नहीं पहुंचा सकते हैं। दोनों ही रेटिना में जमा होने वाले एकमात्र डाइटरी कैरोटीनॉइड है, खास तौर से मैक्यूला क्षेत्र जो आपकी आंखों के पीछे होता है।
मैक्यूला दृष्टि के लिए जरूरी है। lutein और zeaxanthin आपकी आंखों को हानिकारक फ्री रेडिकल्स से बचाकर इस क्षेत्र में महत्वपूर्ण एंटीऑक्सीडेंट के तौर पर काम करते हैं। दोनों अतिरिक्त प्रकाश ऊर्जा को अवशोषित करके प्राकृतिक सनब्लॉक का भी काम करते हैं। उम्र से संबंधित मैक्यूलर डिजनरेशन lutein और zeaxanthin का सेवन एएमडी की प्रोग्रेस को रोकने का काम करता है, जिससे अंधेपन से बचा जा सकता है। आपकी आंखों के सामने वाले हिस्से में मौजूद क्लाउडी पैच को मोतियाबिंद कहते हैं, जिससे फॉर्मेशन को lutein और zeaxanthin से भरपूर खाद्य पदार्थ खाने से धीमा किया जा सकता है। एनिमल डायबिटीज स्टडी के मुताबिक lutein और zeaxanthin एक साथ मिलकर आंखों को नुकसान पहुंचाने वाले ऑक्सीडेटिव स्ट्रेस मार्क्स को कम करते हैं। आंखों की बीच की परत में सूजन की स्थिति को यूवाइटिस कहते हैं, जिससे इन्फ्लेमेटरी प्रोसेस को lutein और zeaxanthin की मदद से कम किया जा सकता है। खास तौर पर इस कैप्सूल का प्रयोग आंखों से संबंधित समस्याओं में किया जाता है। अगर आंखों में किसी भी प्रकार की समस्या है या फिर आंखों में मोतियाबिंद की समस्या है या फिर सूरज के हार्मफुल किरणों से आप अपनी आंखों को बचाना चाहते हैं तो आप इन सभी समस्याओं में इस कैप्सूल का प्रयोग कर सकते हैं। उम्र के साथ आंखों में अंधेपन की समस्या आ जाते हैं, आप इन सभी समस्याओं में भी इस कैप्सूल का प्रयोग कर सकते हैं। खास तौर पर आंखों की समस्या दूर करने के लिए ही इस कैप्सूल का प्रयोग किया जाता है। आंखों के हर समस्या दूर करने के लिए इसमें बहुत सारे विटामिन और minerals मिलाया गया है इस कैप्सूल के अंदर। न्यू एडवांस फार्मूला से इस कैप्सूल को बनाया गया है, जो हमारी आंखों की नेत्र ज्योति को बढ़ावा देता है। अब हम बात करेंगे इस वीडियो में इस कैप्सूल का प्रयोग किसको नहीं करना चाहिए। यदि आप गर्भवती महिला है या फिर ब्रेस्ट फीडिंग महिला है और इस कैप्सूल को लेना चाहते हैं तो, तो आप इसका प्रयोग ना करें। यदि करना भी चाहते हैं तो डॉक्टर के सलाह अनुसार ही करें। यदि आप पहले से कोई विटामिन दवाओं का सेवन कर रहे हैं तो आप इस कैप्सूल का प्रयोग ना करें। करना भी चाहते हैं तो डॉक्टर के सलाह अनुसार ही करें। अब हम बात करेंगे इस वीडियो में इस कैप्सूल के साइड इफेक्ट्स के बारे में। हालांकि इस कैप्सूल का कोई भी साइड इफेक्ट नहीं है, यदि फिर भी आपको कोई भी साइड इफेक्ट नज़र आते हैं तो आप डॉक्टर से मिल सकते हैं और डॉक्टर के सलाह अनुसार ही इस कैप्सूल का प्रयोग कर सकते हैं। अब हम बात करेंगे इस वीडियो में इस कैप्सूल के प्राइस के बारे में। एक स्ट्रिप में 10 कैप्सूल आती है, इसका प्राइस है दो सौ पचास रुपया। आप किसी भी मेडिकल स्टोर या फिर ऑनलाइन से आप इस कैप्सूल को खरीद सकते हैं।
Total health care private limited द्वारा इस कैप्सूल को मार्केटिंग किया जाता है। अगर आप इस कैप्सूल के बारे में और भी कुछ जानना चाहते हैं तो आप मुझे कमेंट कर सकते हैं, मैं आपकी कमेंट की रिप्लाई ज़रूर करूंगी। इस कैप्सूल की डोज की बात करें तो रात को सोने से पहले एक कैप्सूल लेना है या फिर आप अपने डॉक्टर की सलाह अनुसार ही इस कैप्सूल का खुराक ले सकते हैं, क्योंकि डॉक्टर आपकी उम्र, समस्या, वजन अनुसार इस कैप्सूल का खुराक तय करते हैं, इसीलिए डॉक्टर के सलाह अनुसार ही आप इस कैप्सूल का खुराक ले सकते हैं। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक जरूर कीजिए, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब भी जरूर कीजिए।